तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अगर आपके Cooler से पानी के छींटे आ रहे हैं, जैसे आप अपने Cooler को चलाते हैं पानी की बूंदें पानी की छींटे आपके ऊपर आती है, तो इस टाइप की जो प्रॉब्लम आती है इसे कैसे ठीक करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, Cooler को ऑफ कर लेना। देखिए यहाँ पर मैंने इसके प्लग को निकाल दिया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसकी जो जाली होती है उसे खोल लेना है। तो यहाँ पर देखिए साइड वाली जाली को मैं खोल लेता हूँ। जितनी भी जाली है हमें तीनों जालियों को खोल लेना है जिसमें घास लगी होती है। और इसी के साथ देखिए यहाँ पर मैंने पाइप निकाल दिया। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, जो जाली के ऊपर ये जो होल होते हैं जिससे पानी नीचे की तरफ जाता है, आपको चेक कर लेना है ये सारे होल खुले होने चाहिए। क्या होता है, डस्ट की वजह से ये होल बंद हो जाते हैं और पानी क्या होता है ऊपर की तरफ से आने लग जाता है, ऊपर की तरफ से गिरने लग जाता है, पाइप से गिरने लग जाता है, जिसकी वजह से जब फ़ैन चलता है काफ़ी स्पीड में चलता है, वो क्या करता है उस पानी को खींच लेता है, जिससे पानी की बौछार बाहर की तरफ आती है। तो आपको क्या करना है, जितने भी होल हैं इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है, होल बंद नहीं होने चाहिए। अगर आपके पास टेस्टर है टेस्टर से कर सकते हैं, अगर आपके पास टेस्टर नहीं है तो किसी कील की सहायता से आपको सारे होल को ओपन कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर एक लास्ट वाला जो होल है यहाँ पर ब्लॉक हो रखा है, देखिए मैंने यहाँ पर टेस्टर की सहायता से ओपन कर दिया। तो आपको सबसे पहले यही करना है, जितने भी होल हैं आपको ओपन कर लेना। अगर ये ब्लॉक हो रखे हैं, इससे क्या होगा, जो पानी का जो फ्लो है सारे जालियों में प्रॉपर जाएगा। कभी कभार क्या होता है ब्लॉक होने की वजह से ओवरफ्लो होता है पानी, तो वो नहीं होगा और जो बौछारें आती थी वो नहीं आएगी। इसी के साथ आपको ये भी करना है, यहाँ पर आपको जो जाली दिखाई दे रही है, क्या होता है कई बार ये जो घास आपको सामने की तरफ दिखाई दे रही है, क्या होता है पानी के प्रेशर से नीचे की तरफ लटक जाता है, जिससे क्या होता है जैसे जैसे पानी गिरता है और पानी गिरने की वजह से क्या होता है जो फ़ैन होता है वो उस पानी को खींच लेता है, जिसकी वजह से पानी की बौछार आती है। तो आपको क्या करना है, इस घास को अच्छी तरह से किसी तार की सहायता से बांध देना है ताकि जो पानी गिरे वो घास पे गिरे। इसी टाइप से आपको तीनों जालियों को चेक करना है। अगर घास इस टाइप से लटकी हुई है तो आपको जीआई वायर या फिर जो लेंटर में सरिया बांधते हैं जो तार होती है उस तार से आपको घास को अच्छी तरह से बांध देना है ताकि जो पानी गिरे वो घास पे ही गिरे। और इसी के साथ हमें ये भी करना है, जो Cooler के दोनों साइड की जाली है उसमें जो पहले दो होल हैं उनको बंद कर देना है। आप पीवीसी टेप की सहायता से कर सकते हैं, पन्नी की सहायता से, फिर किसी लकड़ी के टुकड़े की सहायता से बंद कर सकते हैं। इसे बंद करने से क्या होगा, जो पानी का जो बहाव है वो आगे की तरफ नहीं आएगा और जैसे ही हम फ़ैन को चलाएंगे तो फ़ैन चलने के बाद जो होगा, जैसे पानी खींच लेता था वो पानी की बौछारें नहीं आएंगी। कैसे करना है और करने के बाद जो बौछारें नहीं आएंगी वो भी हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम पीवीसी टेप ले लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास पीवीसी टेप है, अगर आप आपके पास कोई लकड़ी का टुकड़ा है या फिर पन्नी है तो पन्नी की सहायता से आप इसे ब्लॉक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने टेप ले लिया है और यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें टेप निकाल देता हूँ। हमें क्या करना है, जो दो होल हैं उन दोनों होल को बंद कर देना है। दोनों साइड की साइड वाली जाली होती है, दोनों साइड वाली जाली को हमें ब्लॉक कर देना पहले दो होल को।
तो देखिए यहाँ पर मैंने इस टेप के टुकड़े को इस टाइप से राउंड कर दिया है और यहाँ पर हम पहले दो होल को बंद कर देंगे। इस कभी कभार क्या होता है, किसी किसी का जो Cooler होता है वो इस टाइप से लगा होता है, ढलान आगे की तरफ होता है और जैसे पंप चलता है पानी का जो बहाव है सबसे ज़्यादा आगे की तरफ आता है और वो पानी गिरने लग जाता है, जिससे क्या होता है जो पंखड़ी होती है खींच लेती है पानी को। इससे क्या होता है पानी की बौछार आती है। तो आपको क्या करना है, इसी टाइप से दोनों होल को बंद कर देना। देखिए यहाँ पर मैंने पीवीसी टेप की सहायता से दोनों होल को बंद कर दिया। अब इससे ये होगा जैसे हम पंप को चलाएंगे जो पानी है वो आगे की तरफ नहीं गिरेगा और बाकी के होल से पानी गिरेगा। उससे क्या होगा, घास पूरी गीली हो जाएगी, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और चलिए अब इसके पाइप को लगा के हम पैक कर देते हैं। हमें पीछे वाली जो जाली है उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बस साइड साइड वाली जाली को ही हमें ब्लॉक करना है। पहले दो होल को ब्लॉक करना है क्योंकि जो फ़ैन होता है वो आगे की साइड लगा होता है। तो और देखिए यहाँ पर मैंने इसे पहले वाली जाली को लगा दिया है। अब दूसरे साइड वाली जाली को हम खोल लेते हैं। इसी टाइप से जैसे हमने किया था वैसे हमें करना है। देखिए यहाँ पर इसकी जाली को हम खोल लेते हैं, घास जिसमें लगा हुआ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ओपन कर दिया और इसी तरह से हमें सारे होल को चेक कर लेना, कोई सा भी होल ब्लॉक नहीं होना चाहिए। अगर पहले दो होल ब्लॉक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि हमें पहले ही ब्लॉक करना है इसको। और लास्ट के अगर कोई से होल ब्लॉक हो रखे हैं तो आपको कील की सहायता से, टेस्टर की सहायता से ओपन कर लेना। देखिए यहाँ पर सारे होल ओपन है और इसी साथ आपको घास भी चेक कर लेना है, कोई घास लटकी ना हो जैसे कि मैंने बताया था। और देखिए यहाँ पर ये प्रॉपर है अभी। और इसके बाद हमें पहले जो दो होल हैं उसको ब्लॉक कर देना है, जिससे क्या होगा पानी आगे की तरफ ना गिरे। देखिए यहाँ पर मैंने पीवीसी टेप ले लिया है, पन्नी की सहायता से या फिर किसी भी <clears throat> चीज़ से आप कर सकते हैं, ताकि यहाँ पर वो अगर आप पेपर से करते हैं तो पेपर क्या गल जाएगा, तो पेपर ना यूज़ करके पन्नी भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर दोनों मैंने होल को ब्लॉक कर दिया। अब यहाँ पर जो पानी आगे की तरफ नहीं गिरेगा और इसे हम लगा के हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसकी जाली को हम लगा देंगे और यहाँ पर देखिए सही से लगाना चाहिए ताकि यहाँ पर ऐसा ना हो निकल जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने लगा दिया, इसको हम पैक कर देते हैं। देखिए जाली को लगा दिया। अब हम इसे चला के हम चेक कर लेते हैं। पीछे वाली जाली को हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बस अगर घास लटकी हो तो उसको हमें अच्छी तरह से प्रॉपर फिक्स कर देना, बांध देना तार से। अगर कोई होल ब्लॉक है तो होल को ओपन कर देना। इसके बाद आपको Cooler को चला के चेक कर लेना। पहले जो पानी की बौछार आ रही थी, पानी की बूंदें आ रही थी, वो नहीं आएंगी। एक बार हम साइड वाली जाली को चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर जो पानी गिर रहा है वो आगे की साइड नहीं गिर रहा है। आगे की साइड नहीं गिर रहा तो हमारा जो फ़ैन है वो पानी को नहीं खींचेगा और बाकी जो पानी आपको साइड साइड में गिरता हुआ दिखाई दे रहा है, इससे क्या होगा पूरा घास गीला हो जाएगा, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आपका Cooler ठंडा करेगा, बट जो पानी की जो बौछार आई थी वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसी के साथ हमने दूसरे साइड वाली जाली में भी सेम यही दोनों होल को बंद किया था, जिससे क्या है पानी आगे की तरफ नहीं गिरेगा, जिससे क्या है जो पानी की बौछारें नहीं आएंगी, जो घास है प्रॉपर गीली हो जाएगी। देखिए आपको पूरी घास गीली होती दिखाई दे रही है। तो दोस्तों इस टाइप से करने के बाद आपकी जो इस टाइप की प्रॉब्लम है ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना, इस Bell icon को प्रेस कर देना, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।